क्या आपने कभी गूते हुए आटे से इस तरह से पानी में तलकर पूरियां बनाई हैं अगर नहीं तो एक पर जरूर से बनाईएगा क्योंकि यह रेस्पी आपको बहुत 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 ही जादा पसंद आएगी और आपकी ठेस सारे पैसे भी बचेंगे तो चलिए फिर रे आटा ले रहे हैं अगर आपके पास गुता हुआ बचा आटा नहीं है तो आप जैसे रोज डेली रोटी पर आठे के लिए आठा गूते हैं आप वैसे ही गूत कर तयार कर सकते हैं आठे के इस तरह से छोटी-छोटी लोईयां तोड लेंगे जैसे रोटी या पूरी को हम बस उसी तरह से हमें बेल कर तयार कर लेना है रोटी का साइज आप अपने पसंद से छोटा या फिर बड़ा भी रख सकते हैं जैसे आपको आसाल लगे देखे हमने इसे कुछ इस तरह का पतला बेल कर तयार किया है आपको भी इतना ही पतला बेल कर तयार करना है इसको प्ल रेश्पी बहुत ही ज़्यादा सांदार होने वाली है और बिल्कुल नई भी इस तरह की रेश्पी आपने कभी भी नहीं बनाई होगी और ना ही कहीं देखी होगी तो इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से देखिएगा हमने अपनी फैमली के हिसाब से चार पूरिया बनाकर रेडी कर ली हैं पूरियों को हम यहीं पर रखा रहने देंगे और गैस की तरफ चलते हैं इधर गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी हैं कढ़ाई में हम जरूरत के हिसाब से पानी डालेंगे पानी में हम थोड़ा सा नमक इससे पूरियों के अंदर तक नमक चला जाएगा पूरिया आपस में तलते समय पूरिया आपस में चिपके नहीं इसके लिए हम यहीं पर कोई भी खाने वाला तेल दो चम्मज के करीब डाल देंगे और पानी में बड़ी हासा उबाल आने देंगे आप एक बात का ध्यान दी और कुछ सिकंड तक रुख जाएंगे कुछ सिकंड के बाद दूसरी पूरिय डालेंगे कुछ सिकंड रुखने से क्या होगा ना हमारी पूरिया आपस में चिपकेंगी नहीं और हमें रेस्पी बनाने में कोई परिशानी भी नहीं होगी दोस्तों आप से हमारे प्यार इस मिनिट में ही पक कर तयार हो गई है तो यहीं पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें निकाल लेंगे तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूं देखें हमारी गलती के वज़े से एक पूरी हमारी टूट गई है तो इसे अलग निकाल कर रख लेंगे इसे यह नहीं हम और इसी नास्ते में हम इस्तेमाल कर लेंगे तो आप ध्यान दीजेगा कि आपको इस पैचुला से रोटियों को बहुत ही धीरे-धीरे आतों से चलाना होता है नहीं तो ऐसे ही आपसे भी रोटियां तूट सकती हैं इन्हें निकालने के बाद हम कोई साब सुत लेंगे और इसको इस तरह से चकले पर रोल करेंगे देखें यह बहुत आसानी से रोल भी हो रहा है रोल करने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे तो एक चाकु लेंगे और इसको हाप हाप इंच या फिर उससे भी कम मोटाई में इसकी कटिंग करेंगे देखें कुछ इस त बहुत ही ज़्यादा घुस हो जाएंगे यकीन मानिए बच्चों को यह बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा साथी यह बहुत ही ज़्यादा healthy भी है इसी तरह से हम सभी पूरियों को काट करके ready कल लेंगे इस recipe को आप कभी भी बना सकते हैं क्योंकि इसके लिए आपको बाहर से कुछ भी लाने की जरूरत नहीं है सभी चीज़ें हमारी किचन में हमेशा मौजूद रहती हैं आप देखी रहे हैं हमने सभी रोटियों को काट लिया है तो क्या करेंगे न हाथों में हलका सा तेल लगा लेंगे और इस तरह से इसके सभी लच्छे खोल लेंगे तो इस तरह से हमारे होम मेट के हो के आटे से पास्ता बन कर तयार है और इधर हमने सेम कड़ाई को साप करके गैस पर दुबारा से चढ़ा दिया है कड़ाई में हम दो चम्मत तेल डाल कर गरम करेंगे तेल हमारा बड़िया सा गरम हो गया है तो हम सबसे पहले 6-7 कलिया लहसन की पारी काटली थी इन्हें डाल देंगे अगर आपको लहसन खाना पसंद है न तो जरूर से डालिएगा इस रेस्पी में लहसन का स्वादना बहुत ही बड़िया जाता है यहीं पर दो बारी कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे इन दोनों चीजों को हम बस हलका सरोष्ट करेंगे फिर एक बड़े साइज की लंबाई में कटी हुई प्याज भी डाल देंगे दोस्तों प्याज को हम बहुत ज्यादा नहीं पकाएंगे बस हलका सकच्चापन हटाएंगे फिर उपर से कुछ सब्जिया भी आइट करेंगे एक गाजर जिसे हमने बारीक पतला काट लिया है इसको डाल देंगे और बिल्कुल थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लंबाई में चुकंदर भी डालेंगे आधा सिमला मिर्ज जिसे हमने पतला पतला काट लिया है इसे भी आइट करेंगे अगर आपके पास पत्ता गोबी है तो आप उसे भी राल सकते हैं इस तरह से थोड़ी थोड़ी सब्जिया डालने से न आपासता हमारा बहुत जदा हेलदी बनकर तयार होता है साथ ही सवाद में और देखने में भी काफी सांदा लगता है सब्जियूं को हम ज़यादा नहीं पकाएंगे बस टेश फ्लेम पर एक या दू मिनट ही पकाएंगे दो मिनट के बाद गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे और इसमें हम कुछ सॉसेस भी आड़ करेंगे सॉसेस बच्चों को काफी पसंद होती है न एक चम्मस टोमाटो कैचप एक चम्मस ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मस ब्लेक सोया सॉस दोस्तों सॉसेस अपनी पसंद से कम या जादा भी कर सकते हैं सभी चीजों को मिक्स करेंगे और जो हमने पास्ते बना कर रखे हैं न ओ भी आड़ कर देंगे सभी चीजों को चलाते हुए थोड़ी देर के लिए भूल लेंगे पास्ते को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैं मैगी मसाला डाल रही हूँ दोस्तों आप इसकी जगह पर अपनी मन पसंद कोई भी पास्ता मसाला डाल सकते हैं यही पर थोड़ा सा स्वाद के निस्वा नमक भी डाल देंगे पसिसे सभी चीजों के साथ एक डेढ़ मिनट के लिए और अलट पलट कर लेंगे डेढ़ मिनट के बाद लीजे दोस्तों हमारा हो मेट देशी पास्ता बन कर बिल्कुल तयार है गैस का फ्लेम बन कर देंगे और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे एक बात कि मैं पूरी गारंटी लेती हूँ अगर आप किसी को बताएंगे नहीं न तो कोई बता नहीं पाएगा कि यह पास्ता आपने गेहों के आटे से बनाया है और स्वात इतना ज्यादा लाजबाब है कि मार्केट का पास्ता छोड़कर आप हमेशा यही बनाना खाना पसंद करेंगे और सभी को खिलाना भी दोस्तों अगर आपको गोथें में आटे की कैंडी पास्ते की रेस्पी चाहिए तो इस्क्रीन पर आ रही वीडियो पर किलिक करके देख सकते हैं थैंक यू